सुप्रभाद विच्चों, काक्षादस के हिंदी विशे के अंतरगत, इससे पूर्व मैंने आप लोगों को कन्यादान कवीता के रचनाकार रितुराज का परिचे दिया था, आज हम पाठ को पढ़ेंगे, इस पाठ में मा और बेटी के माध्यम से इस्त्री जीवन की सचाई को रखा गया है, उस पर प्रकाह जाला गया है, कभी कहते हैं कितना प्रामानिक था उसका दुख लड़की को दान में देते वक्त, जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो, बेटी जो है वो मा के लिए अंतिम पूंजी है, क्योंकि वहां अपने जीवन के हर सुख दुख उसी कभी ने कञ्या के विवाह पूंज स्थिती का अत्यंत सुक्ष्मता से और भावात्म पूंज बर्नन किया है, कञ्या की चिमता में गुति मा, उसकी मनोदशा, उसका चित्र जो है अत्यंत सजीव अंकित किया गया है, लड़की अभी सयानी नहीं थी, अभी इतनी भोली सरल थी कि उसे सुख का आभास तो होता था, लेकिन दुख बाचना नहीं आता था, पाठी का थी वह दुंदले प्रकास की, कुछ तुकों और कुछ लेबद पंक्तियों की, यहां कभी कहते हैं कि तुकों और लेबद पंक्तियां जो है, इसका तात पर यह सामान ग्यान, भिनादारी की समझ नहीं है, वो विवा से पहले जो है, उसने अपने परिवार में, अपने माता-पिता के सानिदे में केवल सुख देखा है, दुखों की मात्रा अगर थी भी, तो बहुत कम, और माने सायत हमेशा कोशिस की, कि पुत्री को दुख का आभास ना हो, वो अभ छला जा सकता है, और ससुराल में जब वो जाएगी, तो उसे दबा कर, उसके उपर मनमाना अत्याचार किया जा सकता है, इसलिए कभी कहते हैं, कि लड़की अभी सयानी नहीं थी, लड़की जो है, उसे अभी दुनियादारी की समझ नहीं थी, वो परिपक्व नहीं है, वि डूबी हुई है, तुकों और लैसे बंधी काब पंक्तियों के समान वह बिवाह के कालपनिक सुखों में जीती है, इन पंक्तियों में अत्याचार की सिकार लड़की का दुखद जो रूप है, वो सामने उभर के आता है, लड़की समाजद्वारा बनाई गई विभिन कुर देती है, बेटी मा की ही छबी होती है, मा अपने सुख दुख को बेटी के साथ मिलकर ही बाठती है, इसलिए कन्यादान के समय मा को लगता है कि बेटी उसकी अंतिम पूंजी है और वो उसे सचेत करना जरूरी समस्ती है, मा बेटी को समझा